स्वागत है भाई आपका। बात कर लेते हैं टिकट्स को लेकर के, क्योंकि बहुत हो हल्ला हुआ और बहुत सारी बातें हुई टिकट्स को लेकर के। टिकट्स कब आएंगे, टिकट्स कब से मिलेंगे, India Pakistan match देखना है, कहां देखना है, कैसे देखना है, कैसे टिकट्स मिलेंगे, क्या दाम है टिकटों के भाई, वो सारी की सारी चीजें आप लोगों को बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि ये टिकट्स मिल कहां रही हैं, कहां आप इन टिकट्स को आ, का एक्सेस पा सकते हो और किस तरीके से फिर आप बुक करा सकते हो। तो India Pakistan match को लेकर के अगर आप भी जानना चाह रहे हो कि भाई टिकट्स का क्या है, क्या सीन है, तो उसके बारे में एक एक कर कर बात करते हैं, क्योंकि टिकट्स आई India Pakistan match की और यूं कर कर निकल गई। खासतौर पे वीआईपी कोटे वाली, मतलब जो सबसे महंगी टिकटें थी वो तो सबसे पहले बिकी हैं। तो लोग ये सोच रहे थे कि भाई शायद सबसे पहले लोग जाकर जो है ना सबसे सस्ती टिकटें लेंगे, लेकिन नहीं जी, ऐसा कुछ नहीं हुआ। India Pakistan का मैच हो तो सबसे पहले लोगों को सबसे आगे बैठकर या सबसे टॉप लोकेशन पे जो ग्रैंड स्टैंड्स होते हैं वहां पर बैठकर सबसे पहले लोगों को मैचेस देखने हैं। सबको पता है कि यहां पर जो है वो हमें डगआउट मिल सकता है, यहां पर जो है ये ड्रेसिंग रूम जाने का रास्ता है, यहां से विराट कोहली आएंगे, यहां से जाएंगे, यहां से बाबर आजम आएंगे जाएंगे, शाहीन शाह अफरीदी, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, सबको यही था कि भाई इस लोकेशन से ये सारी की सारी चीजें बड़ी आसानी से दिख जाएंगी। तो भाई सबसे पहले आपको बता दूं कि Asia Cup को लेकर India versus Pakistan tickets आ चुकी हैं और ये टिकट्स अभी कुछ सिलेक्टेड मैचेस की आई हैं, जिसमें दो तारीख वाला, दो तारीख वाला यानी जो कोलंबो में नहीं होना है, जो Kandy में होना है, उस मुकाबले की टिकटें अवेलेबल हैं। और ये कहां अवेलेबल हैं, कैसे आप इनको यूज कर सकते हो, और याद रखना India Pakistan का जो वर्ल्ड कप मैच है उसकी भी जो आपको टिकट परचेज करनी पड़ेगी वो इसी तरीके से निकलेगी भाई। मैं कोई समांतर दोनों के बीच ड्रॉ नहीं कर रहा हूं, लेकिन आपको पता है आएगी और यूं निकल जाएगी और वहां तो साइट क्रैश भी हो जाएगी, इतना ज्यादा लोड उस पर पड़ेगा, इतना ज्यादा ट्रैफिक होगा। तो आइए एक एक कर कर बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको बताता हूं भाई, यही दोनों होंगे आमने सामने। सबसे पहले आपको बताता हूं कि कहां जाया जाए इन टिकट्स को लेने के लिए। अगर आप Asia Cup India versus Pakistan दो तारीख के मैच की या फिर India versus Nepal match की, मतलब शुरुआती कुछ मैचेस के अगर आप मैच की टिकट्स लेना चाहते हैं, ऑनलाइन अगर आप बुक करवाना चाहते हैं, अगर आपका Sri Lanka जाने का प्लान है Asia Cup को लेकर के, तो दो तारीख की टिकट्स तो अब आपके हाथ से निकल चुकी हैं। लेकिन ये वीडियो इसलिए लेकर आया हूं कि दस तारीख के लिए अगर प्लान कर रहे हो, जो सुपर फोर का बड़ा मुकाबला है, तो फिर इस वीडियो को देख लो आराम से। और वर्ल्ड कप को लेकर के भी एक, आ, एक कहते हैं ना कि थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। आइए जरा, आइए इस प्रैक्टिस में हमारे साथ।
हम आपको ले चल रहे हैं यहाँ पर। ये है गूगल भैया, गूगल में हमने यूआरएल में डाला है PCB, PCB dot book me dot P K, ये आपको यूआरएल पर डालना है। अरे भाई रुकिए थोड़ा सा, वक्त दीजिए हमें। PCB dot book me dot P K आपको लिखना है, आराम से नोट कर लो इसे, स्क्रीनशॉट ले लो। ये यहाँ पर इसकी बात कर रहा हूं। और इसको जब आप यूआरएल की जगह पर इसको डालेंगे तो भाई आपको सीधे तौर पर ये यहाँ ले जाएगा इस फ्रंट पेज में, जो कि आपका Asia Cup का होम पेज है, और आपको पता लगने लग जाएगा कि get your tickets now, P C B dot book me dot P K hash tag Asia cup twenty twenty three. आपको पता चल जाएगा you are at the right place. इस तरह का बुक मी कर कर एक लोगो आएगा, एक इमोटिकॉन भी आएगा शुरुआत में जब आपकी ये साइट लोड हो रही होगी तब। ठीक है जी। अब जब आप यहां पर पहुंच गए तो फिर आप आओगे, ये रहे जो मैचेस अभी अवेलेबल हैं, जिनके टिकट्स अभी अवेलेबल हैं। इसमें आप देख सकते हो पांच तारीख तक के मुकाबले का जिक्र है, यानी जो लीग मैचेस हैं वहां तक का आपको सारा का सारा ब्यौरा मिल जाएगा। और अगर आप देख पा रहे हो भाई, जो कि आप बिल्कुल देख पा रहे होंगे कि सबसे बड़ा जो एपिक मुकाबला है ये रहा भाई, Kandy पल्लीकेले में जो होने वाला है, India vs Pakistan, इस मैच के टिकट, या फिर अगर आप India vs Nepal के बारे में सोच रहे हो इस मैच के टिकट, ये तो पहला मैच है ही मुल्तान में। उसके बाद Bangladesh versus Sri Lanka, Bangladesh versus Afghanistan, Afghanistan versus Sri Lanka, ये सारी की सारी चीजें अगर आप भी देख रहे हो तो अब आपको लेकर चलता हूं इसके अंदर जो है Pakistan vs India. ये है जी, ये आ गई है जी। अब आप देख लो, zero seats left, zero seats left, sold out, sold out, zero seats left, zero seats left, सब खत्म है भाई। ये प्राइसेस हैं जो कि यूएस डॉलर में अभी आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको थोड़ा सा ब्रेक डाउन भी कर देते हैं। इसी तरीके से आएंगी जी, दस तारीख वाली भी इसी तरीके से आएंगी और इसी तरीके से चली जाएंगी। और इसके अलावा अगर आप देखोगे जो चौदह तारीख वाली आएंगी वो तो और तेजी से भागेंगी। तीस डॉलर का मतलब है भाई कुछ पच्चीस सौ रुपए, चौबीस पच्चीस सौ रुपए के करीब आपको खर्च करना है। ये जो आपको तीस डॉलर दिखाई दे रहे हैं, जाहिर सी बात है तीन सौ डॉलर मतलब ऑलमोस्ट आपको पच्चीस हजार रुपया खर्च करना है। और ये टिकटें सबसे पहले गई जो ग्रैंड स्टैंड टॉप लेवल है बी और grand stand top level A, ये जो पच्चीस हजार वाली टिकटें थी ये तो सबसे पहले गई। सुबह तक ये वाली सीट्स फिर भी अवेलेबल थी जो तीस डॉलर वाली आपको दिखाई दे रही है, चौबीस पच्चीस सौ, चौबीस, चौबीस, हाँ चौबीस सौ के करीब, चौबीस सौ के करीब की जो टिकटें थी वो आपको दिखाई दी। फिर ये जी 125, तो ये हो गया करीब आपका साढ़े नौ दस हजार रुपए। तो ये भी जो है वो तुरंत ही बिक गई थी, आते ही बिक गई थी। बी लोअर वीआईपी और ए लोअर वीआईपी, इस तरह की चीजों का तो लोग सबसे ज्यादा इंतजार करते हैं। साढ़े नौ दस हजार रुपए की टिकट थी, ये भी निकल गई। तो इस तरीके से भाई आपको यहाँ पे जाकर उसके बाद बुक मी कर कर एक ऑप्शन ये होता है, इसको क्लिक करने के बाद वो आपको बताता है कि स्टेडियम में आप कहाँ पर प्लेस्ड हो। जिन्होंने भी टिकट बुक कराई है उसके बाद का प्रोसेस वो मेरे ख्याल से जानते ही होंगे, लेकिन अगर आपने नहीं कराई है तो बुक मी जाकर आपको अपनी सीट सेलेक्ट करनी है। सीट सेलेक्ट करने के बाद वो आपको ऑप्शंस अवेलेबल बता देगा। कई बार डार्क ग्रे कलर से वो बता देता है जी कि ये जगह जो है वो खाली है, नहीं तो ग्रीन कलर से बता देता है कि ये वेकेंट एरियाज हैं, इनको आप क्लिक कर दो। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपको वो सेलेक्ट करनी पड़ती है नंबर ऑफ सीट्स, एक दो कितने लोग हैं उस हिसाब से, और उसके बाद वो आपको सीधे पेमेंट मोड पर लेकर जाता है कि भाई अब आप पे कर दीजिए इन सेलेक्टेड सीट्स का। जल्दी करना बेहतर है, लेकिन गलती मत कीजिएगा, जल्दी कर लीजिए क्योंकि साइट जो है वो क्रैश खतरनाक तरीके से होती हैं। आप इसके नोटिफिकेशन, ये जो पूरा का पूरा ऐप है, इसके नोटिफिकेशन बार को भी क्लिक कर सकते हो, जिससे आपको ये पता चल जाए कि कभी भी कोई नई टिकट्स अवेलेबल हो रही हैं या Asia Cup से रिलेटेड कोई टिकट्स आ रही हैं, नई नए मैचेस की टिकट्स आ रही हैं, तो वो आपको पहले ही पता चल जाए या उस समय पर जो है वो एक नोटिफिकेशन आपको आ जाए, जैसे यूट्यूब चैनल पे होता है नोटिफिकेशन बेल बजाने का फायदा। तो भाई ये है। तो अमूमन तौर पर अगर आप टिकट्स देखोगे तो टिकट्स ढाई हजार से पच्चीस हजार तक की हैं India versus Pakistan गेम की। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर देखोगे और मैचेस की टिकट्स, तो उसको लेकर के भी ऑलमोस्ट सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो सोल्ड आउट तरीके से ही दिखा रहा था, लेकिन फिर भी मैं देख लेता हूँ क्या इंडिया वर्सेस जो नेपाल गेम है उसको लेकर के कुछ अवेलेबिलिटी है। हाँ, जैसे ये देख सकते हो आप, यहाँ पर टिकट्स भी उतनी महंगी नहीं है, जो वहाँ पर जो ऑलमोस्ट पच्चीस डॉलर की टिकट थी वो यहाँ पर दस डॉलर की है, तो उस तरीके से कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, हज़ार रुपये तक की टिकट्स। फिर जो ग्रैंड स्टैंड, जो मतलब वहाँ पर आपने तीन सौ डॉलर की देखी थी, यहाँ पर पचास डॉलर की है। तो मतलब फ़र्क आप देख रहे हो इंडिया वर्सेस नेपाल और इंडिया Pakistan में कितना बड़ा फ़र्क है। वहाँ जो तीन सौ डॉलर की टिकट है वो यहाँ सिर्फ पचास डॉलर की टिकट है। मतलब यार गजब है, बारह सौ रुपये में आपको टिकट मिल रही है जो वहाँ आपको पच्चीस सौ रुपये में, पच्चीस हज़ार रुपये में मिल रही थी। और ये फिर आपकी चालीस डॉलर की, तो मतलब कुछ है ही नहीं इंडिया Pakistan मैच के मुकाबले में। ये जो मुकाबले हैं मतलब बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये में आपको बिल्कुल वीआईपी वाली चीज़ें मिलेंगी, लेकिन इंडिया Pakistan गेम में नहीं। ये मैंने आपको बताया इंडिया वर्सेस नेपाल गेम, तो जब यहाँ पर ही कुछ नहीं है तो बाकी अगर आप और कोई मैच यहाँ पर उस हिसाब से देखोगे तो आपको उतना ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। अब जैसे यही वाली मैच की टिकट आप अगर आप देख लो, ये देखो जी, ये तो और नीचे आ गई है, पाँच डॉलर, पैंतीस डॉलर और बीस डॉलर। ये देख लीजिए, जो वहाँ चालीस डॉलर थी अभी ये पैंतीस डॉलर हो गई और जो वहाँ चालीस डॉलर थी वो यहाँ बीस डॉलर हो गई है। तो इतना ज़्यादा अंतर है अगर आप उस लिहाज से देखोगे। India Pakistan मैच का मतलब ये है अगर आप उस लिहाज से देखते हो तो। तो फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही। टिकट्स के बारे में ये थी जानकारी। इस साइट पर नज़र बनाकर रखिएगा। अगर आपको आगे जो है वो मैचेस की टिकट्स के बारे में जानना है, सुपर फोर के मैचेस के बारे में जानना है, अगर आप Asia Cup जा रहे हो तो इन सारी की सारी चीज़ों पर ध्यान रखिएगा। और इसके साथ साथ जैसा मैंने कहा कि वर्ल्ड कप को लेकर के भी ये एक तरीके का आपका ट्यूटोरियल हो सकता है, एक तरह का आपका डमी वीडियो हो सकता है जिसने आपको जानकारी दी है इन सारी की सारी चीज़ों को लेकर के। तो अभी बहुत बहुत शुक्रिया, दिन भर खबर लेकर आपके साथ आते ही रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।